वेल्कम तो कॉक्टिस इंडिया एंड आई एम यो होस्ट दादा बार्टेनर फ्रेंस आज का वीडियो में हम लोग जानेंगे वो फाइब मिस्टिक जो अक्सर हम लोग कॉंसियस्ली या अंकॉंसियस्ली करते रहते हैं जब भी ओडर करते हैं कोई भी ब्रिंग्स का बार में इस्पेशेली आप लोग ये गलतिया हमेशा रिपीटेटली करते रहते हो और इससे आपका रिपूटिशन भी जुड़ा हुआ है इसको इमेडियेट रेक्टिफाई करना है तो इसलिए मैंने ये फाइब पॉइंट्स आपके सामने लाया हूँ आगे जाके ये गलती प्ल कोई अपग्रेड रोटल में जाएंगे तो इतना अच्छा एक प्रीमियम बॉल में किसी कस्टेबर वो घुट घुट के पी भी जाता है ये है गलतिया तो इसको इमेडियेट रेक्टिफाई करना चाहिए सोचिए कितना मजाग होता होगा उस बंदे का जो पी गया होगा हसल में दोस्ट आपका नहीं है आप लोग शायद उतना डीप या गहराई से नहीं सोचा है नंबर वन मिस्टिक जो है वो अक्सर हम लोग करते हैं अच्छे बार में जाते हैं आपके पास बहुत पैसा है और आप सिंगल मॉल्ट भी ओर्डर करते हैं सिंगल मॉल्ट यानि सच में एक प्रेमियम क्वालिटी स्कॉच विस्की और उसके साथ आप सोडा कभी-कभी वाटर या पानी मिला लेते हैं यह सरासर गलत है फ्रेंस आपके लिए शायद नीट पीना डिफिकल्ट हो सकता है बट ऑनेस्टली टेलिंग यू अगर आप सोचल ड्रेंकिंग करते ह सच में एक सिंल मॉल्ट ऑडर कर चुके हैं तो आपको नीट पिना सबसे ज़रूरी है घर में आप क्या करते हो कोई देखनेग नहीं जाता है घर में अगर आप पीते हो तो कोई बात हैं तो आपका मजाग उड़ सकता है तो इसलिए recommended है कि अगर सच में आप single mod order करते हो तो please उसको neat PA कीजिए और यह काफी सरे example है जैसे कि Louis Thrice Louis Thrice एक brandy है या cognac brandy है hundred years old मैं देखा हूँ अपनी आखों के सामने यह होते हुए कि Louis Thrice order क्या है और उसको चाहिए old-fashioned glass में उपर से soda भी चाहिए और उपर से पानी भी चाहिए सोचिए Louis Thrice order कर रहा है जिसका एक take का कीमत यानि 30 ml का कीमत 30,000 रुपीज है और वो बंदा अपना बलबुते पर खडिता भी है और उसमें वो जैसे पानी सोडा मिलाना चालो करते है तो सभास्त है बार्टेंडर से लेकर आस पास का जितने भी है सभास्ता है तो मैं बोलो और भी काफी example है जैसे कि आपको long and iced tea चाहिए और आप बोलते हो कि मुझे आइस नहीं चाहिए या long and iced tea एक mixed cocktail है जहां पर five drinks का मिष्टन है और वो without ice कैसे बन सकता है यार आपको वो मांगने चाहिए mojito आपको चाहिए mojito और अकसा देखा हूं कि mojito ना बोलते है mojito भी बोलता है mojito नहीं mojito mojito में भी देखा है गरबर है mojito में बोला कि मुझे आइस नहीं चाहिए mojito एक refreshing drink है हमेशा ice के सबस्वब करे रहता है without ice embarrassing है एक bartender के लिए उसको बनाना तो ऐसा बहुत सरा fact है wine order कर लेता है उसमें बोलता है या red wine चाहिए और उसमें चाहिए ice यार क्या मतलब है फिरेड वाइन ओडर देने का white wine ओडर दीजेना if you don't know ask directly to your bartender आपको वो guide करतेगा properly अगर आपको मालूम नहीं है तो गलती मत कीजिए क्योंकि उसमें आपका मजा कुर सकता है भले ही आप बहुत पैसे वाले हो और अच्छे drinks order दे चुके हो second point में बोलेंगे की be specific while placing your drinks order अकसर क्या होता है मान लीजिये आप group of people के साथ इकठा गये है बार में और आप तो decide कर चुके कि आपको पीना क्या है उसी दौरण आपने bartender से इंट्रक करना चालू कर दिया उसको order दे दिया बाकी चार अभी तक decide नहीं किया वो उलट रहा है पलट रहा है menu वो सोच रहा है कि मैं क्या करूँ मैं क्या दू नहीं दू और काफी confused भी है और उस टाइम पे bartender आपना जो कीमती time है वो आपके पस खड़ा होके सिर्फ सुन रहा है कि कब तक आपका order complete होगा और वो move करके दूसरा जगा जगा जाएगा तो सोच ये कितना difficult हो जाता है तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि जब भी order देने का आप मन कर लेंगे आपका जो friends है वो भी decide कर लेगा तब ही जाके bartender को बुलाईए और एक साथ इकठा आप direct order दे दीजिए याद रखिए जब भी order दीजेगा तो उसमें भी आपका proper specification होगा चाहिए जैसे कि अगर आपको whisky पीना है तो उसमें soda चाहिए यह water चाहिए या आपको कुछ cocktail चाहिए तो उसमें balance क्या होना चाहिए अकसर confusion हो जाता है कुछ-कुछ मामले में मैं देखा हूँ कि guest जो है मान लो bartender पुछा कि मैम आपको कौन सा cocktail चाहिए या आपको sweet side में चाहिए या lemon side में चाहिए अगर lemon side में चाहिए तो कैसा चाहिए तो customer कैसा रियक करता है कि medium medium जो है ये proper answer नहीं हुआ और इसमें bartender बड़ी दिक्कत में पड़ जाता है कि बनाए तो कैसे बनाए medium का क्या proportion रहेगा कैसे customer को मैं best service कर पाऊंगा ये कोई answer नहीं हुआ तो आपको specify करना होगा कि medium का कुछ भी नहीं होता है आपको बोलना होगा हाँ जी हाँ मुझे lemon side में चाहिए या sweet side में चाहिए जो भी हो एक specify करना होगा बहुत सारों और example है मान लीजिए आप order दे रहा है wine का अपने बोला मुझे pinoa दे दीजिए अब pinoa का मतलब pinoa grigio भी हो सकता है जो white wine है अब pinoa noir भी हो सकता है जो red wine है तो confusion तेयार होता है मैं बोलूँगा कि अगर martini order करता है तो आपको specify करना होगा कि क्या चाहिए dry, extra dry, medium कौन सा martini, vodka या gin या अगर आपको ये सब मलुम नहीं आप पूछिए न बार्टेंडर को तब वो आपको बता भी देगा मैं और भी देखा हो कि आप assume कर लेते हो कि जो mixed drink आपने last time order दिया ता दूसरा बार में साइध ये बार में भी आपको as it is मिल जागा बिल्कुल नहीं bartender अलग होता है उसका mixology skill अलग होता है टेकनिक अलग-अलग होते है तो उस हिसाब से अपना bartender जो है आपको drinks बना के देगा तो आपको इसी time पे specify करना होगा कि जो mixed drink आपको चाहिए वो कौन सा चाहिए नमबर 3 point में मैं बोलूँगा कि ordering difficult cocktail while bar is too busy बहुत busy bar चल रहा है bartender कली दोर रहा है इधर उधर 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 और आप जाके वहां पर order दे तो मुझे high risk coffee चाहिए मुझे कोई flaming Lamborghini चाहिए अब क्या होता है bartender आपका order ले लेगा मगर आपका जो service है वो बहुत डिले हो जाएगा क्योंकि उस time पे straight drinks चाहिए जादा चल रहा है या कोई common cocktail से जादा चल रहा है काफी order है तो bartender बहुत मुसिबत में पर जाता है उस drink को prepare करने के लिए तो मैं सजिस करूँगा कि आप busy bar में अपना order को थोड़ा अदल बदल कर ले और कुछ easy drink की तरब जाए जहां से आपको best service भी मिल सकता है उस busy bar से भी और उस time पे बहुत activities भी हम लोग करता है जो बहुत गलत है जो एक again mistakes में count होता है being a customer जैसे कि वो बार-बार bartender को बुला लेता है bartender से chat करने का कुशिश करता है जैसे सोचता है कि मैं अकेला है हूँ अब मुझे किसी तुरह सा गप्पे शप्पे माड़ना है तो मैं bartender को क्यों ना बुला लो विचरा बाटender तो आपके सामने आ जाता है मगर सोचिए एक बार उसका इतना सारा pending order है वो आपका कोई भी बात consciously नहीं सुन पा रहा है क्योंकि उसका काफी सारा काम pending हो चुका है और उसको आप अपना कहानी सुनाने में तुले हुए है तो ये बिलकुल avoid करना चाहिए और देखा गया कि closing time पे अकसर हम लोग drinks मांगते रहते हैं कि भाई एक last drink दे दे एक last drink दे दे ये बहुत embarrassing है एक bartenders के लिए closing time पे कभी भी drinks का request करना नहीं चाहिए भले आप trusty है मैं समझ सकता हूँ कितना trusty है फिर भी आपको ये request नहीं करना चाहिए क्योंकि ये बहुत गलत एक sign लेकर जाता है आपके बारे में और cocktail में भी काफी कमाल होता है मैंने देखा है कि एक cocktail जो आपका particular rim लगा हुआ है salt का जहां पर straw का कोई कम नहीं है आप कभी straw भी मंगबा लेते हैं वो भी गलत है अगर देखेंगे कि आपका glass का rim के उपर कुछ लगा हुआ है यानि गानिश की तोर पे यानि वो indicate करता है कि आपको वो seep करना है तो अगर आप उस टाइम पर stop मंगबा लेंगे तो ये आपका मजाग उड़ सकता है क्योंकि आपको literally मालूम नहीं है कि कौन सा drink कैसे पिना है चान नमर पॉइंट में मैं बोलना चाहूंगा कि जब भी आप बार में इंटर करते हो और बार स्टूल में या कहीं भी बैठते हो तो आप expect करते हो कि आपका order तुरंत ले ले काफी मुश्किल है आप एक बध्यान से सूचिए crowded बार है कम से कम 20-25 जो customers है वो already बार काउंटर को घेरे रखे हुए है और एक बार्टेंडर आपको observe कर रहे कि आप एक नए customer है आप already बैठ चुके हैं या आप खड़े हैं वो आपको observe कर चुका है क्योंकि हम लोग को वैसे ही train किया जाता है आप लोग को entertain करने के लिए तो आप बेफिक कर रही है आपके पास वो bartender बिल्कुल आएगा थोड़ा सा time दे दीजिए थोड़ा सा patience रखे वो आपके समने coaster और cover रखे जाएगा instantly मैं बोलता हूँ क्योंकि ये हम लोग को सिखाया गया है तो उतना तक आपको patient रखे ऐसा नहीं करें कि मैं तुम्हारा मालिक का दोस्तू मुझे तोड़ा discount दे दो कभी ये होता नहीं है हम लोग कोई भी bartender इसको positively नहीं लेते है अगर सच में आपका friendship है उस बार का honor से तो genuine जो customer है वो कभी बोलता ही नहीं है वो total experience को cover करता है और उसके बाद उसका जो friend है उसको बोल देता है यानि वो है genuine बंदा जो बोलता ही नहीं है और जो बोलता है कि मैं आपका honor का दोस्तू मुझे discount दे दो मुझे ज़्यादा privilege दो वो actually friend नहीं है पाच्वा point जो है बहुत important है do understand that bartenders are the professionals यह आपको सोचना है क्योंकि जो bartender आज बार के पीछे काम कर रहा है वो seven lakhs खर्चा करके आया है उस industry में काम करने के लिए वो कोई मामूली घर से नहीं आया है और उसका उज़ा को service deliver करता है उसके लिए उसको pay किया जाता है आप उसका सर खड़िद नहीं लिया महाँ पर ड्रिंक्स खड़िदते हुए अक्सर देखा गया कि बहुत सारा customers bartenders के साथ बहुत miss behavior करता है यह बिल्कुल गलत है दोस्तों मैं बोलूंगा यह करना नहीं चाहिए क्योंकि bartender professionals है they know they are all kind of works and they are always trying to give you best service वो चाहिए भले ही मर जाये उतना crowd में जान निकल जाए फिर भी वो एक बहुत सुन्दू स्माइल के साथ आपके पास आता है और आपको बेस से बेस सर्विस प्रवाइड करने का कोशिश करता है सोचिए उस बंदे का क्या हाल होगा कि वो सुबा से आया है continue रात को चाड़ वह तक काम करता है और आप उससे फिर भी expect करते है कि continue ठीक ठाक ब्यावेर करें फिर भी वो बंदा करता है क्योंकि that is our profession हम लोग को करना पड़ता है हम लोग करते तो है मगर कभी कभी इतना miss ब् गलत है दोस्तो तो यही था आज का वो five major points जो अकसर हम लोग गलत करते है जब भी बार में जाके drinks order करते है hopefully यह वीडियो आपको help किया होगा आपको समझने में और bartender को समझने में thank you so much for watching this video see you very soon the new cocktail, new cocktail, new interesting subject, till then bye bye and take care, please don't drink and drive, tata